ओम शांति। ज्ञान सागर बाप, गीता ज्ञानदाता, हम आत्माओं को माया रावण से संभाल करने के लिए ऊंचे से ऊंची पढ़ाई पढ़ाते हैं। हमें इस योग्य बनाते कि हम स्वयं सक्षम बन अन्य आत्माओं का भी कल्याण कर सकें। आइए रिवाइज करते हैं आज के 7 फरवरी 2022 के महावाक्यों को। आज की मुरली के अनुसार शिव बाबा की महिमा। ज्ञान सागर, गॉड फादर, सदगति दाता, पतित पावन, गीता का भगवान। शिव बाबा संगम युग पर कौन से कर्तव्य करते हैं? मत देते, नॉलेज सुनाते, स्वर्ग स्थापन करते, सबकी सदगति करते, छोटे छोटे बच्चों को समझाते, प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा मनुष्य सृष्टि रचते। किसको क्या कहा जाता है? कुंभ को संगम, बाप को कन्हैया, ब्रह्मा को ज्ञान नदी, याद को योग अग्नि, न समझा सकने वालों को छोटा बच्चा, ज्ञान सागर और ज्ञान नदी के मेले को सच्चा कुंभ, संगम के बड़े मेले को ज्ञान सागर और ज्ञान नदी का मेला, ज्ञान को अच्छी रीति समझने और समझाने वाले को बड़ा। क्या होने से क्या होता है? संशय आ जाने से निकल जाएंगे, निश्चय होने से स्कूल में बैठ सकेंगे, योगयुक्त होने से सर्विस कर सकेंगे, पॉइंट्स की धारणा होने से नशा चढ़ेगा, चक्र को याद करने से चक्रवर्ती राजा बनेंगे, प्रदर्शनी मेला आदि करने से पाँच छः निकल आते हैं, ज्ञान धन की साहूकारी होने से आवाज़ कर सकेंगे, बड़ा सौदा करने से 21 जन्मों के लिए बड़ा पद मिलेगा। शिव बाबा को याद करने से क्या फायदे होते? पावन बनेंगे, सर्विस करेंगे, एवर हेल्दी बनेंगे, विकर्म विनाश होंगे, अंतमति सो गति होगी, बाप के पास चले आएंगे। ऐसे कौन से गुण हैं जो सर्विस में वृद्धि प्राप्त करा सकते हैं? योगयुक्त, नष्टो मोहा, निश्चय बुद्धि, बाप के हर डायरेक्शन को अमल में लाना। दुआओं के खजाने से संपन्न बनने से क्या लाभ होंगे? विघ्न प्रूफ बन जाएंगे, युद्ध नहीं करनी पड़ेगी, पुरुषार्थ में मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। हमें किन बातों की धारणा करनी है? पूरा निश्चय बुद्धि बनना है, लौकिक वर्षे का नशा नहीं रखना है, किसी भी बात में संशय नहीं लाना है, ज्ञान धन में साहूकार बन बाप का नाम बाला करने की सेवा करनी है, बाप से पूरा वर्षा लेने के लिए मेरे मेरे में जो ममत्व है उसे छोड़ देना है।
ये थी आज के मुरली की विशेष बातें। हम सारा ही दिन आज इस बात पर अटेंशन दें कि छोटे या बड़े, हद या बेहद के मेरेपन से अपनी बुद्धि को निकाल एक शिव बाबा में लगाएं और शिव बाबा में संपूर्ण निश्चय रख आगे बढ़ते चलें। ओम शांति।